दिल से नाचें इंडिया वाले इस दिवाली आपके लिए और आपके परिवार के लिए लेकर आ रहा है मनरुजन का सबसे बड़ा धमाका जो आप सब को मजबूर कर देगा कि आप लोग भी जब नाचें दिल से नाचें और इस धमाके को इंजाम देने के लिए मेरे खास दोस्त शारुक खान उनकी पूरी रेड़ चिली की टीम और हमारी एसल विजन की टीम साथ आए हैं आप ब्रिलियं दान्सर नाचें गूड दान्सर बड़ देख दान्सर बड़ दान्सर इस बड़ दान्सर आप में बहुत परिशान हो जाता हूं अच्छी जो मैंने पना पॉस शुरू ही इसले किया था फारा मुझे बोलती ती अभी ये स्टेप है ये ये इसले बीट है से बत्तिस बीट ऐसे करते हैं लोग दान्स फिल्मों के अंदर वान टू थू थृफॉ वर सोला बीट अठार बीट तो मैं बीच में डर जाता था मैं वर्ट नी बूलोंगा कि मुझे क्या होता था मैं इस्ट्रेस में आ आजाता था और कर दा फारा मेरे कार कि अषका अठार एक्टर के हिसाब से अधी आठ बीट में यही कर लेता हूं तो मैं यही कर करके मैं उसको अपना स्टै बना लिया मुझे बहुत तकलिफ हो दिए वन टू थरी फूर सुनते ही मैं डर जाता हूं मैं जो बहुत मुछल से डान्स होता है मैं सच कहरा हूं था वेरी गुड दांसर अपने मुझे अपनी बड़ा ही किया करूं अपने बहुत अगा जाता हूं जब दांसिंक के स्टेप्स आती है और अब मुझे एक चीज सीखने को मिली है अब देखने किया अब आपके सब रहसल करें और शूट पे लूक किया एक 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 स्टेप करने से हाँ दांस मैं बताओ सिर्फ दिल से ही होता है दिमाक से स्टेप्स याद किया जाते हैं दांस जो होता है वो आपके मतलब शॉल से आना चाहिए तो अबिसली मैं बहुत छोच जज कर सुकि हूँ ऑल वहाँ टेखने किल पुइंस अब रहाँ दांस आपाँ आपके भी आपके लूट बहुट अब शॉट करते हैं तनी घुशी होती है मुझे नहीं थिंक हम सब को क्योंके बढ़ आंस हास तो दो यू अट तो यू वह ट वर्च वामन वामन रावो leg नाइट। वर्च एव आठेट, यॉल आड़ेश दानि में आठेट किलिए यॉल यॉल उडिव द दानि में है। यॉल ऑफ यॉल मुलाशा करें विरिवा चिल्राइट। जिनको actually professional training मिलती है dancing की, बाकि हम सब तो dance करते हैं यह ना, वहले शादियों में करते हैं, बर्देस पे करते हैं, यहां करते हैं, वहां करते हैं, तो वहां से concept निकला, and जब मैंने इनके साथ discuss किया, तो he liked it very much, and he said, we must come together on this one, तो यह हुआ, और objective मेरे इसाब से entertain करने का है, दर्शिगों को मनरंजन देने का है, और हमारा कुछ भला हो जाए उसके, साथ-साथ तो अच्छी बात है,